अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम दोबारा देखेंगे अपनी उस रिसर्च स्टडी को जिसको हम डिस्कस कर रहे थे, जिसके अंदर हमने ये देखा है कि उन रिसर्चर्स ने असेस किया बुनियादी तौर पे कि जो हमारे यहाँ अर्ली ईयर ट्रेनिंग्स होती है उसके अंदर किस किस्म की एक्टिविटीज़ कराई जा सकती हैं जिससे टीचर्स के अंदर टेक्नोलॉजिकल भी स्किल्स डेवलप हों एज वेल एज कंटेंट और पैडागॉजिकल स्किल्स डेवलप हों, और ऐसी स्किल्स डेवलप हो जिसको बेहतर तरीके से इंटीग्रेट करके क्लासरूम इंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल कर सकें। अब यहाँ हम सब पढ़ने जा रहे हैं कि लिटरेचर रिव्यू में और क्या इंपॉर्टेंट चीज़ थी उस आर्टिकल की। अब देख रहे हैं Features of Hardware/Software के अंदर हम देखने जा रहे हैं TCK और PCK। TCK क्या है? टेक्निकल कंटेंट नॉलेज और पेडागॉजिकल कंटेंट नॉलेज, जो कि हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि ये क्या है। सो, इसको हम देखते हैं कि हमें लिटरेचर रिव्यू क्या बताता है। जब हम टेक्नोलॉजिकल कंटेंट नॉलेज का जिक्र करते हैं तो आजकल जो हमें टूल्स अवेलेबल हैं online, variety of technological tools available हैं, फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं और डिफरेंट किस्म के ऐप्स अवेलेबल हैं। तो ना सिर्फ टीचर को ये पता होना चाहिए कि वो ऐप्स क्या हैं, बल्कि ये भी पता होना चाहिए उन ऐप्स के अंदर फ़ीचर्स क्या हैं, आ, उनका पर्पस क्या है, उसका मकसद क्या है, उस ऐप से क्या अचीव किया जा सकता है आ, और उसे किस तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। सो, अगर टीचर को इस चीज़ के बारे में इल्म है और वो उस ऐप को प्रॉपरली जानता है तो डेफिनेटली वो अपनी क्लासरूम में उसको बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकता है, इंटीग्रेट कर सकता है अपने कंटेंट को डिसिमिनेट करते हुए। सो, जब हम कंटेंट की बात कर रहे होते हैं तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि जो आप Software इस्तेमाल करने जा रहे हैं आपको उसकी फंक्शनैलिटी के बारे में पता होना चाहिए, उसके इंटरफेसेस के बारे में पता होना चाहिए और आपको ये पता होना चाहिए कि वो आपके कंटेंट में किस तरीके से इस्तेमाल होगा। आपका जो सबसे इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट आता है टेक्नोलॉजिकल बेस्ड टीचिंग के अंदर वो ये आता है कि आप ना सिर्फ Hardware को थोड़ा बहुत समझें बल्कि उसके Software के फ़ीचर्स को भी आप समझ सकें और ये देख सकें कि वो आपकी असेसमेंट आपके लेसन प्लान के साथ कैसे मैच होगी और आपके सब्जेक्ट के कंटेंट के साथ वो जेलिन होती भी है या नहीं होती। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप कोई लैंग्वेज पढ़ाने जा रहे हैं, चाहे वो अंग्रेज़ी है या उर्दू है, और आप टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट करने जा रहे हैं तो आप ये ज़रूर देखें कि वो टेक्नोलॉजी कुछ इस किस्म की हो जिससे बच्चों में प्रो सोशल बिहेवियर डेवलप हो। प्रो सोशल बिहेवियर का मतलब है कि जिसके अंदर बच्चे पार्टिसिपेट करें, आपके आ, साथ प्रोएक्टिवली सोचें, डिस्कशन करें, डायलॉग करें और उनको मौका मिले कि बच्चे डिस्कस करें, उनको क्वेश्चनिंग का वक्त मिले, उनको उसका मौका मिले। तो अब बुनियादी तौर पे जब हम इस किस्म के Software को देखते हैं तो हमें ये जज करना पड़ता है कि Software के अंदर कौन से एलिमेंट्स हैं, आ, किस किस्म की चीज़ें हैं जो बच्चों की लिंग्विस्टिक कॉन्सेप्ट को आ, के लिए स्पेस देंगी या नहीं देंगी। ये सब चीज़ों को जज करना भी टीचर्स का काम है।
इसी तरीके से जब हम इंस्ट्रक्शन Software को बच्चों के लिए चूज़ कर रहे होते हैं तो उसके अंदर जो इंटरफेसेस मौजूद होते हैं, ये देखते हैं कि वो इंटरफेस जो है वो बच्चों की एज के मुताबिक है या नहीं है, ना सिर्फ उनकी फ़िज़िकल एज के मुताबिक बल्कि उनकी कॉग्निटिव एज के मुताबिक। ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट फीचर होता है आ, कि वो बच्चों को कॉग्निटिवली उस सब्जेक्ट में सपोर्ट करेगा भी कि नहीं करेगा, उसके बटन्स बड़े हैं या उसके बटन छोटे हैं, या उसका कर्सर बड़ा हो सकता है या नहीं हो सकता, उसका फ़ॉन्ट साइज़ क्या है, आइकॉन्स को हम वो ड्रैग कर सकते हैं या नहीं कर सकते। इस किस्म के फीचर्स क्या वो बच्चों को डिस्ट्रैक्ट करेंगे लर्निंग प्रोसेस से या उनको फोकस, उनकी अटेंशन रिटेन रखेंगे, ये तमाम चीज़ें भी टीचर्स को सोचनी पड़ती हैं जो आपके टेक्नोलॉजिकल कंटेंट नॉलेज और पेडागॉजिकल कंटेंट नॉलेज के अंदर आती ही आती हैं। उसके आगे जो इम्पोर्टेंट और चीज़ आती है वो ये आती है कि आप ये देखते हैं कि जो आप Software इस्तेमाल करने जा रहे हैं या ऐप इस्तेमाल करने जा रहे हैं या टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने जा रहे हैं, उसके अंदर एनिमेशंस हैं, उसके अंदर साउंड इफ़ेक्ट्स हैं, आ, क्या वो डिस्ट्रैक्टर तो नहीं है, उससे बच्चे जो हैं वो लर्निंग से हट तो नहीं जाएंगे, जो आपके लर्निंग ऑब्जेक्टिव हैं लेसन प्लान के, आ, उनका फोकस वो इधर उधर तो नहीं कर देंगे। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ भी हमें देखनी पड़ती है जब हम छोटे बच्चों के साथ टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट करते हैं उनकी क्लासरूम के टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में। तो अगली इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमें कंसिडर करनी होती है वो हमें होती है कंटेंट इंटरफेस। जो भी कंटेंट आप टेक्नोलॉजी के थ्रू पढ़ाने जा रहे हैं वो भी डेवलपमेंटली अप्रोप्रिएट होना चाहिए, बच्चों के कॉग्निटिव लेवल के मुताबिक होना चाहिए, लर्निंग ऑब्जेक्टिव के मुताबिक होना चाहिए। टीचर्स जो हैं उनका इंपॉर्टेंट काम ये होता है कि वो सेल्फ एफिकेसी जो है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो है वो बच्चों के अंदर डेवलप करें और इसकी अवेयरनेस डेवलप करें, ना सिर्फ अपने अंदर बल्कि बच्चों के अंदर, ताकि वो उनको नाम भी जानते हों, उन्हें इस्तेमाल करना भी जानते हों। आखिरी चीज़ इसके अंदर आ रही है और वो आखिरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, हमें लिटरेचर बताती है कि जब हम डिफरेंट किस्म के लर्निंग एक्सपीरियंस जो होते हैं प्री सर्विस टीचर ट्रेनिंग में टीचर्स को देते हैं, जिसमें मल्टीपल किस्म की टेक्नोलॉजी वो इस्तेमाल करते हैं, उसको अपने लेसन प्लानिंग में वहाँ करके दिखाते हैं टीचिंग प्रैक्टिकम में, और माइक्रो टीचिंग के अंदर वो शो कास्ट करते हैं और उसको डिस्कशन में लेकर आते हैं कि उन्होंने डिफरेंट टेक्नोलॉजी को कैसे इंटीग्रेट किया, और डिस्कशन में उन्हें पता चलता है कि क्या ये टेक्नोलॉजी उनकी कंटेंट से रिलेटेड है या नहीं, आ, उनकी क्लास और ग्रेड के बच्चों के लेवल से मुतल्लिक है या नहीं, कितनी अच्छी है कितनी बुरी है। और ये तमाम चीज़ें जो हैं टीचर्स को एक मौका प्रोवाइड करती हैं जिसमें वो अपने तीनों एरियाज़ को इंटीग्रेट करना सीखते हैं और इसकी सेंस मेकिंग करना सीखते हैं कि कैसे पैडागॉजी को, कंटेंट को और टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट करना है और क्लियरली गोल सेट करना है अपनी क्लासरूम के लिए कि हमने कैसे सिखाना है और क्या सिखाना है।